कि अब आपके इसाम में आते हैं आप जानते हैं पहला पूशन आपका ऑपूट का ही होता है और तीन चार पूशन आपके डिफरेंट डिफरेंट टाइप के आते हैं कि पॉइंटर के आते हैं इस किसे आते हैं आज कोशिस करेंगे उस को आसानी से सॉल्व करने का तो फटापट उसका मतलब समझ लेते हैं और उसके पाद कुछोंट को सॉल्व करते हैं कि किस तरह से आसानी से आप भी रेंडम की कुशन को बना सकते हैं तो सबसे पहले रेंडम फंक्षन काम कैसे करता है बहुत ही जान लिज़े पहले जैसा कि सामने आप लिखा हुआ देख रहा है random n यानि यह random function को एक argument चाहिए होता है कोई number जैसे ही आप इसको number provide करते हैं it will generate any number between 0 to n-1 randomly for example random 10 यानि हमें 10 provide किया यहाँ पे तो क्या करेगा it will generate any number between 0 to 9 10 था हमने का n-1 यानि एक कम तो 0 to 9 यानि 10 से एक कम 9 तो 0 से लेके 9 तक कोई भी एक number generate कर सकता है अगर यहां पर रेंडम 100 दे देंगे तो 0 से 99 रेंडम 50 दे देंगे तो 0 से लेके 49 तो यह आपका basic concept रेंडम function का जो की काम करता है कोई भी number provide करने पे 0 to n-1 तक number generate करता है कई बार questions आपसे पुझा आता है एक number question दो पार्ट आपके जगर दो नंबर question है तो दो पार्ट पर रहता है पहला पार्ट होता है कि आपको minimum और maximum value बताना है जैसे लिखा हुआ है एक्स इक्वल टू रैंडम एक्स इक्वल टू रैंडम एक्स इक्वल टू रैंडम आपसे तूछता है कि एक्स की minimum और maximum value क्या हो सकती है तो अब minimum और maximum value क्या हो सकती है जीरो से लेकर नाइन तक हो 10 क्लस हो जाएगा और maximum value क्या हो सकते हैं 10 से लिखे Links तक तर लिए तो यह 10 इसका minimum value हो गया और यह 90 इसका maximum value हो गया तो यह तो basic concept है आपके random function का अब हम लोग आगे कुछ examples को solve करके देख लेते हैं कि कैसे questions आपके इसमें आते हैं कि आपके सामने है इस्टेटी को में प्रोग्राम एंड सलेक्ट और करेक्ट ऑप्शन्स कोश्ण ध्यान से पढ़िएगा को आई एंटी में इक पल्टी फाई तो देखें आपने लिख लिया में की वैलों 25 जो की कॉंस्टेंट वैलू है वाइड में शुरू हुआ यानि स्कोर की वैलू क्या है यह भी हमें यहां लिख लिया इस्टोर इक नम एगल बना लिया गया और आप देख पा रहा है आई बन से जुरू हो रहा है और लेस दन इक वैल टू फोर यानि फोर टाइंट चलेगा वन टू त्री फोर नीचे आते हैं नम एक पल्टू मिल प्लस रैंडम स्कोर तो रैंडम स्कोर के अंदर जो कुछ भी होगा वह जीरो से लेके स्कोर माइनस वन तक चलेगा तो देखें यहां पर हमने च्छुटर से टेवल बना लिया है आपको इस तरह से बना लिजेगा तो आपको असानी हो जाएगा हमने क्या है आई की वैल्यव देखें चार पर में थी पॉर्ड यांक करे दिख लिए और नंब की वैलू परस्ट टाइम के लिए होगी मिले प्लस रैंडम स्कोर तो मिलें की यहां पर प्रिंटिक आइब तो यहां लिग दीजीरी फाइव प्लस से रैंडम स्कोर क्या वैलो हो सकती है देख लेजिए तो एक सब्सक्राइब यहां खेक्व इन यह उसकता है यहां पे लिखा हुआ है नम कहा से वह सकता है तो नम का रहाब जोगा 25 प्लस 0 यानि 25 से लेके कहां तक 25 प्लस 9 तक यानि 34 तक 25 से लेके 34 तक फर्स्ट टाइम जब आई की वैलू है तो इसका रेंज हो सकता है चलिए आगे बढ़ते हैं प्लस यानि पहली बार जो जोगा कहां से नहीं तक 25 से लेके 34 तक और उसके बाद लगते आएगा तो हम यहां पर लिखते हैं यहां पर पहली बार जोगा तो क्या हो सकता है 25 से लेके 34 तक 25 से 34 तक और पहली बार उसके बाद स्कोर माइनस माइनस हो गया है स्कोर की वैलू क्या हो जाएगे 10 से हो गयी है 9 हो गया अब देखें यहां पर जाएगे की वैलू 2 हो जाएगे नीचे जाएगे नम की वैलू यानि दूसरी इंट्रेशं में क्या होगा मिन प्लस रैंडम मिन की वैलू तो वही है 25 और यह कितना जाएगा तो रेंज क्या होगा 25 से 33 तो जो सेकेंड वालू प्रिंट होगी वो क्या होगा 25 से लेके 33 तक प्रिंट हो सकता है ठीक है इसके बाद फिर से कोलन लगा देंगे ध्यान रखिएगा जिन कहीं भी कोलन अगर है आपके आपके मार्स मिलते हैं तो आप बहुत ध्यान से इन सब चीज़ों का ध्यान रखेंगे ताकि आप सही जगर पर लगा पाएं फिर से चलते हैं थर्ड इक्रेशन में आई के वेलू क्या हो गए पहली बार 1 दूसरी बार 2 अब है 3 3 less than equal to 4 condition true है नीची आएंगे नम की वेलू अध slight ॥ार्ड इक्रेशन में क्या हो सकता है मिन प्लस रेंडम स्कोर अभ इस फोड़ लिए थिरल यहां पर लिक लेता है थार्ड इक्रेशन 750 तो अब रेंज क्या बनता है नम के लिए 25 से ले करके 32 तक का रेंज बनता है थर्ड वैलू जो आएगी वो क्या आएगी 25 से लेके 32 तक का इसके बाद देखिए फिर से स्कोर माइनस माइनस होता है चौती बार के लिए जब आई की वैलू 4 है ओपर जाएंगे 4 लेस दन इकपल टू 4 रहेगा नीचे आएगे यहां पर 7 हो चुका है इसकोर तो अब नम इकपल टू मिन प्लस रेंटम कितना हो जाएगा मिन की वैलू 25 और रेंडम की वैलू स्कोर की वैलू 7 है यानि 0 to 6 तक जाएगा यानि 25 प्लस 0 to 6 यानि 25 से लेके 31 तक चौती वैलू जो होगी वह हमारी कहां से कहां तक होगी 25 से लेके 31 तक तो बस अब इसके बाद हम यहां देखें प्रोडाम प्रतम हो रहा है 5 होने के बाद और बहार आ जाएंगे और हमारा यह possible output आपके सामने है जो कि range एक नमका हो सकता है तो आप देख सकते हैं यहां पर आउटुट आपका यहां पर रैंडम में एक यह से अधिक आउपूट आ सकते हैं क्या क्या possible output है उसको अपको correct करना होता है एक भी हो सकता है एक से अधिक भी हो सकता है तो आप शेक लिए निकलने के बाद possible output आपके सामने चली चेक करते हैं किसे चेक करना है देखिए आपके सामने output अब लेबल है पहला 34 34 हो सकता है क्या पहला तो 25 से लिए 34 का रेंज भो सकता है यानि correct है फिर 31 हो सकता है क्या second output 25 यानि हो सकता है correct है फिर देखिए 25 से लेके 32 के बीच में 30 है यह भी correct है फिर देखिए 33 है लेकिन 4 ताउट नहीं हो सकता तो यह हमने रॉम कर दिया से लिए 29 हो सकता है 25 से 34 की बीच की वैलू है correct है 25 से 32 के बीच correct है 25 से 31 के बीच 31 करेक्ट है यानि second output आपका correct है इसके बाद 3rd मिला लेते हैं पहला वैलू 34 है 25 से 34 करेक्ट है इसके बाद लाश्ट मिला लीजे इस तरह से आपके यह दो आउट पुट करेक्ट है तो फिर से एक बाद इसको आप बनाईएगा और इस तरह से रंद कराके देखिएगा उमीद है आपको समझ में आता है चलिए आप देखते हैं अपना next एक और इसमें इसके निकालना है सामने वाले परभाम में से तो अगर यह मान में जीरो का वन जीरो का टू जीरो का टू जीरो का ती जीरो का टीजिरो कि तो यहां पर मैंने लिख दिया है आपके सुधा के लिए जीरो पर डेल हो गया वन पर छी एचन हो गया वी पर गॉंबे और फोर भी इंटी इसके बाद आगे बढ़ते हैं लोग आएंटी फ्लाई एक पर एंटी फ्लाइबल है इसको लोग यहां पर लिखिया हूँ है लूप चलेगा इस फ्लाई की बैल तो पहले इटरेशन के लिए फ्लाई की वैलू क्या होगा रैंडम क्या होगा जीरो से साइस माइनस वन वन मेंने से कुछ जम्रेट होसकता है इसकी जगब पहले इटरेशन में वन तो देखेरे मैंने आकेल निए लिए फ्लाई पहली बार में तो यहां पर जाएंगे, City Fly, City Fly का मतब जाओगा, City का 0, या City का 1, तो 0 या 1, 0 पर क्या है, Del, और 1 पर क्या है, CHN, तो पहला output क्या हो सकता है, Del या CHN, यहां लिख लेते हैं दी एल कि अबलिक सीएच एंग पहला उपूट हो सकता है और इसके बाद देखिए पोलम है तो यहां लगा लगा लेगा लेंगे यहां बेदेखिए यहां यहां पर अचीज के यहां लिख दिया जैगते हैं और अपर आई की वैलू तो आप मिनिमम्म चाथा है कि साओ तो या तो या तो वन होगी या तो वन और टो या तो सिर आउट इस अप्र्सक्राइब हो सकता है इसके बाद हम चलते हैं तीसरे इटरेशन के लिए अब हो जाएगा आई की वैलू पहली बाट जीनो फिर बन अब टू तू लेस दन त्री प्रू है नीशे आते हैं प्लाइक पर टू रेंडम टू रेंडम टू की वैलू फिट से जीव और वन ही होगी और इसकी व इसे जाए कर तो फिर से निकल कि आ रहा है पॉसेबल आउटपूट्स आपको और फिर आपको गिवन आउट्पूट में से मैच करना है कि कौन कौन सी पॉसिबिटीज आपके आपके दी हुए जिससे मैच करेंगी वो पॉस हो जाएगा तो आपके सामने पहला पूट है डेली ऑपलिक चन्न ही हो सकता है या हमारा देखें पहले में देली नहीं है यानि क जलें से कराते हैं फैला उप्शंट नहीं हो सकता है या हो सकता है जा नहीं हो सकता है क्योंकि पहला देली या ही हो सकता है तो यह थाड़ ऑप्शन भी होता है अब इसके बाद लास्ट ऑच्छन है तो इस तदर से आप पहले अपना पॉसिबल निकाल लीजिए और उसके बाद आप से मैस कराइए क्या सही है या नहीं चलिए एक और आपके सामने आपको सही आंसर मार्क करना है यह कुष्ण को आई एंटी नम एक वैलियेबल है नम की वैलू क्या है एक नॉर्मल वैलियेबल है मैंने यहां पे नम एक वैलियेबल लिख दिया है अधिर अम हरेंटी नम डूर्ट सेवटार इंटी नम वैलू क्या हो सकती है जैसे पहले निकालान खट से निकाल लेते हैं रेंडम नम की वैलू नम की वैलू 7 है यानि 0 to 6 इसकी वज़ा से क्या होगा 0 to 6 अगर यहीं के अम ठीचें को क्या होगा 0 to 6 plus 7 जो कि मैंने यहां लिख जिया है जीरो से लेके 6 तक जन्रेट होगा इसकी वज़ा से और फिर उसके बास 7 इसके प्लस हो जाएगा तो अगर 0 जन्रेट होगा तो 0 plus 7 कितना हो गया 7 और अगर 6 जन्रेट होगा तो 6 plus 7 क्या हो गया 13 तो इसका ब्रेंज क्या होगे अर्टी नम का 7 से लेके 13 तर मिनिमुम वैलू 7 एंड मैक्सम वैलू 13 इसके पाद आगे बढ़ते हैं 4 I and T, N equal to 1 तो N की वैलू क्या होगे है 1 और N less than equal to R&D नम कहा तक चलेगा Less than equal to R&D नम कहाँ से कहा तक है 7 से लेके 13 तर तो या ये सबन तक चलेगा या एट तक चलेगा या नाइन तक चलेगा या 10 तक 11 तक 12 तक या 13 तक यह लूप चल सकता है कितने time minimum seven times maximum 13 times कहाँ से बज़से लेकर seven times seven times या बज़से लेकर 13 अगयोब आपका execute हो सकता है clear है नीचे जाते हैं और होगा क्या out n n print हो जा रहा है तो क्या हो सकता है अगर मानने से लेकर 13 तक में पहली बार हो सबसे लूप चलता है वालेता है शिर्ण लिउस सब्सक्राइब का सब्सक्राइब लोगाव सब्सक्राइब वाई धिक नूए । अबहुत देखेंगे लिए तगा सकता है सब्सक्राइब तो अगर वह सकता है तो कहां से कहां तक प्रिंट हो जाएगा वन से लेके एड़ तक अगर नाइन हुआ तो वन से एलेवन वन से तुवेल या वन से थर्टीन इतना आउट्पुट आ सकता है अगर मैच होता है तो बहुत से लिएगा जाएगा तरहीं है यहां पेलिका होए फहला फाइपर को शुरस यह तो यह क्यानि it is also correct answer ठीक है और उसके बाद देखे जीरो से लेके 9 तक है और और हमारे आउट्पुट में अभी भी जीरो नहीं आएगा तो यह आपका गलत आंसर है और इसके बाद देखिए बंग से लेकर 14 तक है तो क्या 14 तक जाता है इसका मतलब है कि यह आपका रॉंग आउट्पुट है तो आपका पहला और दूसरा आउट्पुट सही तो यह आपको करना क्या यहां पे हैं बहुत ध्यान से मैं फिर से बोल रहा हूं स्टेप पर मार्किंग होती है तो आप हमेशा ध्यान रखेंगे कि स्पेस कॉमा आपका लाइन चेंज इस लैशन इंडल जहां-जहां यूज हुआ है आप जरूर उसको ध्यान रखेंगे और उसके कि आपका आउट्पुट सही है या नहीं है इतनी बातों अगर ध्यान रखेंगे तो उमीद है आप रेंटम मोशन आसानी से कर पाएंगे थैंक्यू मैंने मच्छा